हमारे साथ अद्वैती ब्राह्मण आए हैं। अद्वैती, स्वागत है आपका।
हेलो।
जी।
हेलो, नमस्कार सर। नमस्कार सर।
जी, जी, बत जी, जी, बताइए अद्वैती।
नमस्ते।
रि, रिजर्वेशन पे बात करना है।
अच्छा जी।
रिजर्वेशन पे कर लेंगे या लेकिन अब तो रिजर्वेशन पे क्या बात करोगे? दरिद्र सुदामा कोटा आपको मिल ही गया है। अब हम थोड़ा धर्म ग्रंथों पे बात कर लेते हैं ना, जिन पे आपने सदियों से बात नहीं की है, उस पे चलते हैं ना। रिजर्वेशन पे क्या है यार, रिजर्वेशन पे अब दरिद्र सुदामा कोटा लेके फिर भी आपको रिजर्वेशन पे बात करना है यार।
दस परसेंट पे कुछ होगा?
अब तो आपके कोई कितना चाहिए और पूरा 100% आपको ही दे दें? पेट भर जाएगा आपका?
रिजर्वे रिजर्वेशन खत्म होना चाहिए।
खत्म होना चाहिए। और ये जातिवाद ये चलते रहना चाहिए।
जातिवाद अब कहाँ है? हम
नहीं है।
नहीं है, एक मिनट।
हम कई अपने दोस्तों के साथ रहता।
एक मिनट जारवी सर, जातिवाद नहीं है।
आप
कहाँ है अब? साथ में सब पीते
कहीं भी नहीं है।
ठीक, आपकी आपकी बेटी की शादी आप किसी एस सी एस सी से करें, आप किसी आपकी लड़की की शादी पढ़े लिखे आपके बच्चे से ज्यादा पढ़े लिखे, आपके बच्चे से ज्यादा पढ़े लिखे लड़के के साथ करेंगे जो एस सी एस टी से बिलोंग करता हो, बिना मुंह
खाते हैं, बैठते हैं। नहीं, कुछ कुछ।
जारवी सर वन बाय वन
बिगाड़े।
अरे तो क्या
बात कर लेते हैं इनसे, क्योंकि
क्या एस सी एस टी वाले
करेंगे तो
क्रॉस टॉक ना हो।
करते हैं का आपस में अपने जाति में शादी?
नहीं नहीं, ये पक्का करेंगे, मुझे गारंटी है ये करेंगे।
क्या?
ओबीसी एस सी वाले अप, जात में अपने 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 जात में करते हैं, वो सब तो बाहर नहीं करते, तो क्यों करेंगे?
मैंने आपको पूछा ना, आप बोल रहे जातिवाद नहीं है।
अरे वो छोड़िए। नहीं, नहीं, वो वो वहाँ पर क्वेश्चन वो बात ही नहीं है।
हाँ, हमारे हम हम अ,
चलिए छोड़िए, इनको दिखाते हैं। दरअसल अद्वैती ब्राह्मण जातिवाद है नहीं, आपने ये, ये कहा ना, ठीक है? जातिवाद बिल्कुल खत्म हो गया, यही बात कह रहे हो ना आप?
हाँ।
अच्छा, और अगर मतलब न्यूज वगैरह देखते हो?
हाँ, देखा हूँ।
देखे हो। अच्छा, तो अ, उसमें आपको कभी अ, ये दिखाया कि अ, दलितों के साथ जो अत्याचार हो रहे हैं, जो जातिवाद हो रहे हैं, वो आपने कभी देखे?
हाँ, वो कुछ कुछ लोगों में होता है वो अ, वो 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 नहीं, वो वो वो
हाँ, नहीं, कुछ-कुछ लोगों में होता है, देखो ब- कुछ-कुछ लोगों में नहीं मेरे भाई साहब। अब ये देखो, ये अ, सुनिए, ये, ये सुन लीजिए, सुनिए, सुनिए, ये क्या है? ये 2 महीने पहले का है। उत्तराखंड में दलित को मंदिर में ही घुसने की सजा, रस्सी से बांधा, जलती हुई लकड़ी से रात भर पीटते रहे। मंदिर में घुसने पर ये दलित को क्यों पीटा गया, बताइए जरा, ये क्या है ये?
सर वो पर्सनल मैटर है वो सब।
मंदिर में घुसने पर पर्सनल मैटर है? मंदिर किसी का घर है क्या?
हो सकता है कोई कोई गंदा रहा होगा या चोरी कर रहा होगा।
नहीं, मंदिर किसी का घर है?
कभी वो चो, चोर भी तो हो सकता है।
अच्छा। तो चलिए, खबर चोर हो सकता है, चो, चोर हो सकता है।
चुराता होगा तो।
चलिए, इस हिंदी पढ़ना आता है आपको? ये पढ़िए, ये दैनिक भास्कर का आर्टिकल है, पढ़िए यहाँ से, पढ़िए यहाँ।
हाँ सर, वो सब वो सब वो आर्टिकल उस गलत रहती है खबरें वो।
आर्टिकल गलत रहता है, खबरें गलत रहती हैं, है ना?
वो कोई बोल देगा तो उसका अखबार छाप देगा, उसमें कौन सच्चाई है?
अगर अच्छा।
अच्छा, कोई सच्चाई नहीं है। देखिए यहाँ पर ये ये बंदे को शर्म आ रही है, ये देखो उत्तराखंड की खबर है और यहाँ पर क्लियरली लिखा गया है एक दलित को मंदिर जाने की सजा दी गई, ग्रामीणों ने दलित को रस्सी से बांधा, फिर जलती हुई लकड़ी से उसे रात भर पीटते रहे। ये इतने इनह्यूमन और इतने क्रूएल हैं, जैसे ये अद्वैती बैठा है यहाँ पर, ये कह रहा है कि ये गल, गलत है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मामला उत्तरकाशी जिले के सलरा गांव में अ, 9 जनवरी का है, इसकी जानकारी अब सामने आई है। पुलिस ने बताया कि 22 साल का आयुष मंदिर में पूजा करने के लिए गया था। वहां मौजूद उच्च जाति के लोग उसे देखकर नाराज हो गए, तभी लोगों ने उसे घेर लिया और मारपीट की। पीड़ित ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। इसके बाद 10 जनवरी को पीड़ित को इलाज के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया, जहां उसकी गंभीर हालत को देखते हुए उच्च केंद्र रेफर कर दिया गया है। तो अब ये बंदा क्या कह रहा है कि भाई ये गलत है, ये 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 खबरें ये गलत हैं। चलिए इसकी और भी पोल बोलते हैं, अब देखते जाइए ना। ये इनके अंदर इनह्यूमैनिटी देखिए, इनके अंदर इनह्यूमैनिटी का वो देखिए, ये एक ही नहीं है। देखिए ये तो फिर सिर्फ एक ट्रेलर था, इनको पूरी सच्चाई तो दिखाते हैं कि ये जातिवाद, ये ब्राह्मणों की देखिए, ये खुद जातिवाद करते हैं और ये कह रहे हैं जातिवाद खत्म हो गया। देखो भाई साहब, ये, ये आपका ये सो कॉल्ड आपका जो गंदा धर्म है ना, हिंदू धर्म, जिसको मैं जूते की नोक पर रखता हूं, और देखिए ये ये आपका ये जातिवाद है।
सर एक दो ठो खबरें पुरानी उससे कुछ नहीं होता।
पुर, पुरानी खबरें नहीं होती हैं, आपको नई खबरें दिखाएंगे। देखिए यूपी में दलित परिवार का आरोप, मंदिर में घुसने की वजह से लड़के की की हत्या। ये यहाँ पर मंदिर में घुसने पर हत्या हो जा रही है और ये बंदा बोल रहा है कि जातिवाद खत्म हो गया। इंदर मेघवाल का भूल गया केस क्या? इंदर मेघवाल का केस भूल गए? एक छोटे से बच्चे जिसको अपनी जाति तक नहीं पता, म-, मास्टर जी के घड़े से उसने पानी पी लिया, तो क्या किया उसके साथ? उसको इतना पीटा कि
आरक्षण वाले डॉक्टर से इलाज कराओगे कभी?
अच्छा, आरक्षण वाले से। आरक्षण का मतलब क्या समझते हो? ये नफरत देखो आपकी, आरक्षण से क्या समझते हो?
इलाज कराते हैं आरक्षण वाले डॉक्टर से कभी?
बिल्कुल करवाते हैं यार, आरक्षण में क्या
मैं कराता हूँ, आप डेटा खोल के देखिए, जितने ज़्यादा जो धांधली हुई है उसमें सवर्ण डॉक्टर ज़्यादा मिले हैं।
अरे तो इलाज कौन करता है ज्यादा?
व्यापम घोटाला, व्यापम घोटाला बता दीजिए इन्हें। इनके ही ब्राह्मण भाई ने किया था व्यापम घोटाला, फर्जी डॉक्टर बनाए थे अपनी जात के,
हाँ, व्यापम घोटाला है। हाँ।
फर्जी डॉक्टर बनाए थे, फर्जी डॉक्टर बिल्कुल।
और अभी जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस है हाँ, प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस है जहाँ पर अ, डोनेशन चलता है, वहाँ पर देखिए कहाँ के अ, सवर्ण बच्चे ही जाते हैं अधिकतर।
हजारों की संख्या में।
जी, तो आपके लिए रिज़र्वेशन गलत है आपके लिए रिज़र्वेशन गलत है, पर जो डोनेशन का जो रिज़र्वेशन है वो आपके लिए सही है।
हॉस्पिटल तो प्राइवेट ब्राह्मणों का ही है।
तो आप ऐसी दो दो तरफ बातें क्यों कर रहे हैं?
मतलब ये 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 अद्वैती ब्राह्मण को क्या लग रहा है भाई, क्या लग रहा है आपको कि मतलब रिजर्वेशन के नाम पे कोई एलिजिबल नहीं हो उसको बना देते हैं क्या? मतलब शर्म करो यार, तुम शर्म करो, शर्म।
सर हमारी बात ध्यान से सुनिए पहले।
ध्यान से सुन सुन लिया, बहुत हो गया, यहाँ पर हुक्म नहीं चल रहा भाई, यहाँ पर यहाँ पर ना तुम्हारी ये ये असलियत तुम्हारी निकल रही है ना, ये जातिवाद खत्म हो गया।
ये, मैं ये कह रहा हूँ जो जो
ये देखो जातिवादी, इंदर मेघवाल का केस भूला अभी तू? इंदर मेघवाल के टाइम पे क्या हुआ था? उस केस के बारे में बात क्यों नहीं करते?
अब ये सुदामा
सर ये
एक छोटा सा बच्चा
कोटा वालों से इलाज करवाएगा कि नहीं? इससे पूछो, सुदामा कोटा वालों से इलाज करवाएगा कि नहीं?
सुदामा कोटा हाँ, सुदामा कोटा वालों से इलाज करवाएगा तू बता?
आईआईटी वाले सोलंकी नाम,
नहीं करवाएँगे।
नहीं <laughs> इसके ब्राह्मणों से नहीं
आईआईटी के दीप,
नहीं करवाएगा?
करवाएगा इलाज। बहुत बढ़िया,
ब्राह्मणों से इलाज नहीं करवाएगा? वाह भैया, वाह भाई! ये
मारे होशियार।
उसको पता ही नहीं है, उसको पता ही नहीं है, वो बोल गया,
वाह! ये आ गया गधेड़ा एक, ये देखो भाई, ये देखो
ये बोल
गजब।
इनका
गया, उन्होंने समझा ही नहीं। अच्छा एक बात और बताओ, अभी जो मुंबई आईआईटी के अंदर दीप सोलंकी करके जिस बच्चे को आत्महत्या करनी पड़ी, वो किसकी वजह से करनी पड़ी? आपकी वजह से, आपके जातिवाद की वजह से।
आईआईटी में कौन ज्यादा जाते हैं वो सब तो तो जा ही नहीं पाते, एग्जाम नहीं क्वालिफाई कर पाते, तो जाएँगे
अच्छा,
कौन नहीं कर पाते?
कहाँ से रिजर्वेशन।
कौन नहीं कर पाते?
ओ हो हो!
कौन नहीं कर पाते?
आईआईएम में देख लीजिए एक भी नहीं जा पाते हैं, एग्जाम
आईआईएम की फीस,
भेजते नहीं हो तुम,
परसेंटेज नहीं रहता।
आई आई आईआईएम की फीस पता है कितनी है?
ब्राह्मणवादी लोग भेजने दोगे कभी?
पच्चीस लाख है।
हैं?
हाँ।
कितनी?
पच्चीस लाख पच्चीस लाख।
जाके वापस एक बार नहीं, आप चौथ, आप सीधा चौथा भाग बोल रहे हैं, अभी एक करोड़ के ऊपर की फीस है। तो वैसे भी इसी वजह से ब्राह्मणवाद वहां पे घुसा हुआ है।
सर दो साल का कोर्स है आई आई एम बी ए।
हम्म, अरे भाई आईआईएम,
दो करोड़ थोड़ो फीस दो लाख दो साल का है।
हाँ लेकिन
भाई ब भाई ये डोनेशन वालों को आप भी बॉयकॉट करें सर ये।
अरे अद्वैती जी मंदिर पे आए, मंदिर में, मंदिर में आरक्षण किसका है ये बताएँ। मंदिर पे आओ, ये बातें मत करो,
हाँ ये बताओ ना, मंदिर,
ये डोनेशन वालों से इलाज कराना
मंदिर पे आओ,
कौन रोका है सर
बंद
ठीक है।
मंदिर में जाने
करें भाई।
अरे वो छोड़ो, मंदिर पे आओ आजाद जी, मंदिर पे पूछो इससे, मंदिर में आरक्षण
आप?
हाँ, मन चलो
हाँ
किसका है और क्यों है?
यार मंदिर में किसका आरक्षण है? चलो बताओ भाई।
पिछले हजार सालों से आप मंदिर में आरक्षण लेके बैठे हो, वहां पे किसी एसटी एससी के बच्चे को जो सुविधाओं के साथ आप पुजारी बनते हो वो बनाओगे आप उसको?
मंदिरों में ब्राह्मण ही पुजारी क्यों बनता है भाई?
हाँ हाँ बना बनाएँगे अगर वो वो ऐसा करेगा मगर वो विरोध करता है।
अरे बना दे भैया पहले, फिर बोल बनाएँगे बनाएँगे बोलने लगा, बना दे पहले, फिर बात करना यहाँ के।
बना बना ना भाई बना।
आज तक एक नहीं बनाया, करोड़ों खा रहे हो मंदिर में बैठ के, करोड़ों अरबों
आप लोग हाँ
भाई डेटा मैटर अद्वैती ओ भाई अद्वैती, डेटा मैटर करता है तेरे लिए?
रुपए खा रहे हो, पेट बढ़ा रहे हो।
कि मानता है कि नहीं मानता है डेटा को?
हाँ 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 मानते हैं।
मानता है कि नहीं? तो ये भेद अच्छा मानते हो। तो ब चलिए अब दि दिखाता हूँ मैं थोड़ा डेटा तुम्हें, कि देखो तुम्हारा जो है ना ब्राह्मणवादी किस तरीके से भेदभाव करता है। पुराने नहीं नए आंकड़े दिखाऊँगा। ये देखो, ये कब का है? दिसंबर ब अ, 20/7/2022 अ, ये देखो ये 6 दिसंबर 2022 को ये रिजल्ट अ, आया था और ये एमपी पीएससी का है, ठीक है? गायनेकोलॉजिस्ट की पोस्ट थी और उसमें देखिए भाई साहब, ये आप यदि देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर आप देखिए कि जितने भी अ, एक मिनट अ, मैं इसको इधर लेके आता हूँ। हाँ, तो देखिए ये जो दिख रहे हैं यहाँ पर ये नाम और ये जो इंटरव्यू में मार्क्स हैं वो कितने, किसको कितने दिए गए, ये सारे अनरिजर्व्ड हैं, यानी ये सारे पांडे, मेहता, ये सारे के सारे भदौरिया, ये सारे के सारे सवर्ण हैं। देखिए 83, 80, 84, 81, 78, 77, 85, 85, देखिए इस तरीके से आगे देखिए, ठीक है, ज्योति शर्मा 83, गुप्ता, उपाध्याय, सोलंकी, देखिए ये सारे के सारे 80, 85, 83, ठीक है, 75, 80, मानसी तिवारी, भार्गव, द्विवेदी, पटेरिया, शर्मा, शर्मा, ठीक है, ये सारे के सारे सवर्ण हैं और इनके नंबर कितने 89, 77, 82, 75। ये देखिए ये सारे के सारे नंबर पा लिए अच्छे खासे, एवरेज देखा जाए तो 80 प्लस है इनका। अब देखिए जैसे ही ओबीसी जो प्रीलिज्म को पास कर गया, जो मेंस को पास कर गया, लेकिन इंटरव्यू में देखिए उनको 38, 40, 40, 50, 41, भाई वो प्री मेंस को निकाल लिए, उसमें, उसमें उनके मार्क्स मार्किंग अच्छी हुई, लेकिन इंटरव्यू में देखिए किस तरीके से मार्किंग की जाती है, भेदभाव दिखता नहीं है। शर्म करो, शर्म करो।
सर इसमें इंटरव्यू से भर्ती होती है बिना एग्जाम से इसमें सर इंटरव्यू के माध्यम से रिटेन और प्री एग्जाम के नहीं होती है।
देखिए ये पे अच्छा यूपी एमपीपीएससी में, एमपीपीएससी में <laughs> यार भाई पढ़ ले लिख
अरे रहने दे भैया, नहीं पढ़े लिखे तो क्यों बोल रहे हो फालतू बातें।
नहीं
ले ओ भाई,
ये अनपढ़ आदमी दिखता है।
पीएससी में कब होती है भाई?
अरे एमपीपीएससी कई एग्जाम कराता है इसका मतलब ये नहीं है
यस
अरे भैया सारे
भाई
कि डॉक्टरों की भर्ती है।
एग्जामों में मेंस इंटरव्यू प्री होते हैं, ठीक है, एमपीपीएससी के हर एग्जाम में होता है, डायरेक्ट भर्ती नहीं होती किसी में,
गायनेकोल ओ मेरे भैया गायनेकोलॉजिस्ट,
नहीं सर एक
गायनेकोलॉजिस्ट में
फालतू बातें मत करो।
जो प्राथमिक प्राथमिक चिकित्सा और
कब से डायरेक्ट भर्ती होने लगी? गायनेकोलॉजिस्ट में कब से भर्ती होने लगी? ओ मेरे भैया गायनेकोलॉजिस्ट में कब से डायरेक्ट भर्ती होने लगी? और देखो यहाँ पर एससी का, जब एससी वाले आते हैं तो देखो एससी कैंडिडेट्स को 45, 34, 49, 47, 35।
हाँ, एक भी एससी कैंडिडेट या ओबीसी कैंडिडेट है जिसको 50 प्लस नहीं मिले हैं, ये तो भेदभाव है ना। ये तो मैं मान ही नहीं सकता कि एक भी बंदे में टैलेंट ना हो। मतलब क्या सारा टैलेंट का ठेका क्या सवर्णों ने लेके रखा है?
ये, ये देखो इसका, ये कह रहा है जातिवाद नहीं है ये बंदा, कितना
है ना, इनके पास कितना टैलेंट है, इसके पास कितना
सर
जातिवादी है ये।
टैलेंट।
सुप्रीम कोर्ट में जाया करें हाई कोर्ट में जाएँ चैलेंज करें इसको ले जाकर क्यों नहीं
अब
अच्छा अच्छा,
जाते?
हाँ, अब सुप्रीम
कितने ब्राह्मण जज हैं?
ज-
कोर्ट में जाया करें, अब ये करें, अब भाई इसे कितना मूर्ख इंसान है, कितना जातिवादी घृणित मानसिकता का ये, ये मतलब इससे सच नहीं स्वीकारा जा रहा है, इसको सामने दिख रहा है सच, लेकिन ये सच स्वीकारेगा नहीं।
<laughs> कितने ब्राह्मण जज हैं बता दे।
यही तो कहते हैं ना ब्राह्मणवादी मानसिकता का परिणाम, ये अपंग बन के यहाँ पर आ गया।
मंदिर की बात नहीं करेगा, नौकरियों की बातें करेगा आके।
अब मुंह से, मुंह से पैदा हुआ है कि जहां से सब होते हैं वहां से पैदा हुआ है, ये बताओ भाई,
सर ब्राह्मण अ, ब्राह्मण जो है उस उस जमाने में होते थे इस जमाने में नहीं।
कहां से पैदा होके आए हो? मुंह से पैदा होते हैं ना ब्राह्मण तो।
उस जमाने में केवल मस्तिष्क की बात है वो पैदा होने की बात नहीं है वो गलत व्याख्या है।
अच्छा। अच्छा, वो ब-, प-, पहले, पहले मुंह से पैदा होते थे, उस जमाने में मुंह से पैदा हो जाते थे ब्राह्मण।
सर पैदा, पैदा होने के लिए क्या करना पड़ता है वो पता है ना, मुख मैथुन से पैदा हुए ब्राह्मण।
नहीं वो सर गलत व्याख्या आप लोग करते हैं उसमें दरअसल अ, बुद्धि की बात की गई है।
हाँ, अच्छा, बुद्धि की बात की गई, बुद्धि से पैदा हो जाते हैं, उसमें शरीर की जरूरत नहीं है।
बारे बुद्धिमान।
तो उनकी बात उनकी जगह पे सही है ना, द्रोण तो सिर्फ वीर्य से पैदा हो गया, उसको ओवम की जरूरत ही नहीं पड़ी।
बताइए अद्वैती, मुँह से कैसे पैदा होते थे? बताओ थोड़ा।
जैसे रामचरितमानस में आप लोग अ, उसे शूद्र को पीटने के बोल रहे हैं सबको मगर उसमें शिक्षा है ताड़ना का मतलब।
अच्छा मैं मैं भाई एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
तो फिर भैंस को शिक्षा जारवी सर 1 मिनट, फिर भैंस को शिक्षा दोगे, स्कूल भेजोगे भैंस को अपनी?
वो त्रिवेदी बोलते हैं ना सुधांशु त्रिवेदी वो आप लोगों से आप लोग से ज्यादा पढ़े लिखे हैं पीएचडी हैं
भैंस को क्या शिक्षा दोगे? भैंस को क्या शिक्षा अरे
अरे
हाँ, ले
मैकेनिकल इंजीनियरिंग
गवार है गवार, ठीक है, बामन बामन व्यवस्था का गवार व्यक्ति है वो, समझे?
लेके आओ लेके आओ लेके आओ लेके आओ। हाँ, लेके आओ उनका उनको उनका उनका नॉलेज चेक करते हैं यहाँ पर। सुधांशु त्रिवेदी त्रिवेदी हैं कि द्विवेदी हैं या चतुर्वेदी हैं, उनके सारे वेद फिर देख लेते हैं ना यहाँ पर।
कई
यहाँ पर करें व्याख्या आके। अब जो टीवी डिबेट्स होती हैं, वो वहाँ पर एंकर भी ब्राह्मण होते हैं, ठीक है? और त्रिवेदी भी उनको मैसेज भी वही देना होता है, तो जो बोलेंगे वो सही है। एक बार विरोधी विचारधारा के सामने खड़ा करो ना उनको, तब उनको अपना औकात समझ में आएगा।
वहाँ
लाओ ना डिबेट करने यहाँ
घर पे तो घर पे
पे तो आए
पे भैया, यहाँ लाओ ना डिबेट करने, देखें कितने ग्रंथों ने पढ़े।
तो कुत्ता भी शेर होता है ना। देखो
हम खोलते हैं ना ग्रंथ यहाँ पे, लेके आओ।
क्या नाम है इनका,
लेके आओ उन्हें यहाँ पर।
इससे अद्वैत भी पूछ लो जरा थोड़ा सा, न्यूटन जी अद्वैत पूछ लो इससे थोड़ा सा।
अद्वैती अ-
अद्वैत, अद्वैत पे बात करेंगे?
तो
<laughs> हाँ हाँ।
हाँ।
अच्छा बताइए भाई, अद्वैत के बारे में आप क्या जानते हैं?
ब्रह्मा ही सत्य है और सब मिथ्या है।
जगत मिथ्या है जगत मिथ्या है।
लो ये अद्वैत हो गया।
ब्रह्म। अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड। नहीं नहीं नहीं, उन्होंने सूत्र तो बोलने की ट्राई की, वो भी गलत बोला। ब्रह्मा सत्य नहीं है, ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या है। अब बताइए।
हाँ, एक एको ब्रह्मा द्वितीय नास्ति, ये उसका मूल मंत्र है।
ब्रह्म सत्यम जगम
और उसका दूसरा मंत्र है सो अहम।
हुँ।
सो मतलब वो, यानी कोई ईश्वर, वही मैं हूँ। सो अहम सो अहम। आपको तो अद्वैत ही पता नहीं है सही तरीके से, ब्रह्मा नहीं है ब्रह्म है।
रॉक्सी सर, जय भीम।
जय भीम सर। अच्छा, आपका ये जो शंकराचार्य हैं,
हाँ जी, जय भीम सर, सबको कैसे हैं जी?
जी, बढ़िया, बढ़िया सर।
सर आप लोग प्रोपेगेंडा फैलाते हैं ये बताइए आपको नास्तिकता से कोई लाभ हुआ है? आप लोग में
अच्छा सर,
और रुक जा भाई, और रुक जा भाई, रुक जा भाई,
वो एथिक्स नाम की मोरल नाम की चीजें नहीं।
अद्वैत अद्वैत ए, एक अद्वैत
अरे अब भाई रुक जाओ भाई,
जारवी सर ये वन ऑन वन बात कर लेते हैं, एक ही कोई बात कर लीजिए, क्रॉस टॉक ना हो जिसमें।
रुक जा, रुक जाओ भाई, रुक जाओ। भाई साहब ये आए हैं, ब्राह्मण साहब आए हैं।
अ- अ- अद्वैती जी सिर्फ प्रोपोगंडा का स्पेलिंग बता दीजिए ना।
चलिए छोड़िए सर वो ब चलिए उनसे बात ही कर लेते हैं, वो छोड़ो।
नहीं कोई बात नहीं। अरे नहीं, अद्वैती, अद्वैती साहब को ब्राह्मण, ब्राह्मण जी हैं वो, उनको क्या जरूरत है किसी भी चीज का स्पेलिंग बताने की। पंडित जी कैसे हैं?
ठीक है।
हाँ पंडित जी, क्या मतलब वो मंदिर मंदिर कब छोड़ रहे हो यार हमारे लिए? हजारों साल की आर- आरक्षण जो ले रखा है, कहाँ कब छोड़ रहे हो?
आप लोग तो ग्रंथों का विरोध करते हैं मंदिर का विरोध करते हैं तो कहे जाएँगे।
नहीं, हम तो आज भी करते हैं, हम कल भी करेंगे। मैं सोच रहा था कि आपको हमारे आरक्षण से प्रॉब्लम है तो हम आपके आरक्षण पे आ जाएँ। क्या हो गया आपको भी तो एस सी एस टी वाले में सीट में कोटा नहीं, फिर भी आपको तकलीफ हो रही है। हम अगर हमने आपकी बात करी, देखिए आपको कैसे मिर्चें लगी हैं।
जो उसे मानेगा नहीं तो
और पंडित जी मुझे एक बात बताइए। अरे अरे पंडित जी मेरी बात तो सुनिए। मैं ना पंडित जी आप, आप, आप यकीन माने आपके आप जैसे लोग मुझे बहुत पसंद आते हैं। मैं तो अपने समाज को ये दिखाता हूँ कि देखिए ये पंडित जी आए हैं। ये हिंदुत्व की जो गाजर दी थी ना आपके पिछवाड़े में, इन्हीं पंडित जी ने दी थी। अब अब पंडित जी आपको पंद्रह परसेंट जो आपको पंद्रह से बाईस परसेंट कोटा मिल रहा है ना, वो भी इनसे बर्दाश्त नहीं होता इन पंडित जी से। जो हिंदुत्व की गाजर ले रहे हो ना आप रोज बहुजन समाज के लोगों, इनको देखो, इनको ये आपके मुँह से निवाला तक छीन लेंगे ये ये है इनका हिंदुत्व। अगर हिंदुत्व होता तो इनको चाहिए था कि आ, आ, आप भी हिंदू हैं, आप हमारे भाई हैं, अगर आपको कुछ मिल रहा है तो अच्छी बात है। देखो इनका पिछवाड़ा कैसे जल रहा है। उठाओ और जय श्री राम के नारे लगाओ, हर हर महादेव के, you know कांवड़ वावड़ उठाओ। फिर ये जैसे फिर इस जैसे पंडित आएँगे तुम्हें तुम्हारी औकात दिखाने के लिए। क्यों पंडित जी क्या बोलते हो?
विदेश विदेशी भी मान रहे हैं यहाँ के तो छोड़िए। सनातन सत्य है।
क्या, क्या है सनातन क्या है?
सत्य है।
ये हाँ टट्टी है तुम्हारा ये धर्म, सत्यवत्य कुछ नहीं है ये, ऐसी टट्टी है ना, इट ऑलवेज स्टिंक्स। ठीक है, ये ये वो है जब किसी को ना डायरिया हो जाता, ये
विदेश देख रहा।
रॉक्सी सर,
डायरिया जब, एक मिनट रुकिए सर, एक मिनट रुकिए, मुझे भाई साहब से बात कर लेने दीजिए ना।
रॉक,
ये भाई साहब बोलते हैं कि आरक्षण से इन्हें प्रॉब्लम है, मैं तो कहता हूँ आरक्षण नहीं होना चाहिए, मैं मैं आपके साथ हूँ। शुरू वहाँ से करते ना जहाँ से शुरू हुआ था। सबसे बड़ा आरक्षण किनको मिला है? ब्राह्मणों को, पंडितों को। हाथ इनके आगे जोड़ो, इनके पाँव छुओ, इनको पैसा दो, इनको मंदिर दो, हैं? ये ये किसी भी वर्ग की लड़की से शादी कर सकते हैं, सुपीरियर हैं। तो पहले तुम अपना छोड़ दो ना, काहे ले रखे हो भैया, कब तक लोगे?
अमेरिका जापान चाइना में आरक्षण नहीं है इसीलिए सब आगे बढ़ रहे हैं।
और क्योंकि तुम गधे हो, तुम्हें पता ही नहीं है। पता है आपको अमेरिका में भी है।
<laughs>
चाइना में आरक्षण है?
You don't know anything. अब अबे अबे मैं तो तुम्हें कह रहा हूँ कि तुम्हें किसी बात का भी नहीं पता।
चाइना में भी है मेरे भाई, कुछ पता ही नहीं
सब
अरे एक
आपको।
जगह है।
सेकंड यार, एक सेकंड, चाइना में हिंदू धर्म है?
सही में, सही में।
धर्म धर्म।
पूछो।
चा, चाइना में ब्राह्मण पुजारी रिजर्वेशन ले रहे हैं मंदिर में, वहाँ पे
अरे यार जारविस जी,
पंद्रह सौ रुपये दीजिए, ये हो रहा है वहाँ पे।
जारविस जी, जारविस जी, मैं तो अपने पंडित जी आए हैं, पंडित जी की बात है,
वहाँ के लोग योगा सीख रहे हैं हिंदू धर्म।
अच्छा, अच्छा, अद्वैती ब्राह्मण चलो यार ये अद्वैती ब्राह्मण ये बताओ।
हैं? हाँ, हाँ, ना, अरे, अरे यार सुन लो ना, एक मिनट आजाद जी,
अच्छा सर इनसे एक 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 बात इनसे पूछ लेता हूँ। हाँ, अ अद्वैती ब्राह्मण अच्छा ये बताओ, मान लो मैं रिज़र्वेशन आज ही खत्म कर दे रहा हूँ, ठीक है? आज ही हम लोग रिज़र्वेशन खत्म की माँग करते हैं और हम जगह निकाल देते हैं म्युनिसिपैलिटी में सफाई की, ठीक है? नाला साफ करने की और उसमें लिख देते हैं 100% रिज रिज़र्वेशन फॉर ब्राह्मण्स और सारे के सारे नाली साफ करने वाले ब्राह्मण्स के लिए जगह निकाल देते हैं। यदि वो पूरी 100% भर भर्ती हो गई और 100% ब्राह्मण जॉइन कर लिए उनको और अ, अगले दिन से नाली साफ करने जाने लगे, हम रिजर्वेशन खत्म कर देंगे। और शुरुआत अद्वैती तुमसे ही करते हैं, चलो भाई जाओगे नाला साफ करने?
हाँ। जाएँगे सर, जाते भी हैं स- सफाई कर्मी में इस बार आई है बहुत, जो पहले आई थी उसमें बहुत लोग करते हैं, ओबीसी वाले भी, एस सी एस टी सब लोग
नहीं, नहीं, आप
मैं हमने
हैं, ब्राह्मण भी हैं,
अपना बताओ, ओबीसी छोड़ो,
ब्राह्मणों का पूछा,
बनिया भी हैं।
ब्राह्मणों वाला ब्राह्मणों का बोलो।
ब्राह्मणों का पूछा।
आप जाते हो नाली साफ करने?
ब्राह्मण भी हैं हमारे कई कई गाँव के बगल अगल के सब ब्राह्मण ठाकुर भरे हैं उसमें सफाई कर्मचारी में जो
अरे वाह रे
ज़्यादा
आ रहे।
होशियार, तू खुद ही अकलमंद है मतलब।
वाह! वाह!
<laughs> हम लोगों ने देखा ही नहीं क्या होता है जैसे आस पास कौन झाड़ू
यार ये देखो
कुछ भी बोल रहे हो मेरे भाई, कुछ भी बोल रहे हो।
लगाता है। मतलब ये यहाँ के बोल सोच रहा है अपन को पता ही नहीं है कि ज़मीन पर झाड़ू लगाने कौन
कितना झूठ है।
अरे यार मॉरल टीचर जी पता क्या है, आप देखिए, मैं मॉरल टीचर जी देखिए इनसे बहस जो है ना आरक्षण वरक्षण पे, मैं ये ऐसा ही रहेगा।
आता है।
ये they don't want to change this है ना, जो ये है ना इनका इसमें पकड़ है ना, ये छोड़ना नहीं चाहते। बात क्या है सर, जो मैं अपने समाज को समझाना चाहता हूँ वो ये है कि आप देखिए सही पंडित जी को, पंडित जी को तकलीफ कितनी हुई है आपके आरक्षण से। हिंदुत्व के नाम पे पंडित जी आपके बच्चों को भड़काएँगे, कहेंगे हिंदू राष्ट्र बनाओ और आपके बच्चों को मरवाएँगे, ठीक है। हिंदुत्व के नाम पे आपको कांवड़िया भी उठवाएँगे, कांवड़ उठाओ, आपको बोलेंगे हर हर महादेव करो, नंगे घूमो, हैं, वो नागे साधु देख लो, उनमें से अगर पता कर लेना वो कौन से होते हैं। तो होता क्या है सर, इन जैसे लोग जो है ना, यही हमारा इरादा पक्का करते हैं कि इस टट्टी नुमा धर्म से कैसे लड़ना है। ये sir shit religion, you know, shit is actually better than this religion, ठीक है ना। शिट जो है ना वो गंद साफ करती है आपके अंदर का, ये तो अब गंद फैला रहा है ज्यादा, ठीक है ना। ये दे, इनके देखिए, इनका जो निश्चलानंद है वो पुरी का महामंडलेश्वर है, वो जो कहता है वो कहता है कि जो पैदा हुआ वही ब्राह्मण हो सकता है, ब्राह्मण।
अच्छा रॉक्सी सर का नेटवर्क आई थिंक वीक था तो ड्रॉप हो गए। तो हाँ, अद्वैती ब्राह्मण यार, अब देखो आपके अंदर आपकी आपके पास नॉलेज तो है नहीं, दुनिया में हर जगह रिजर्वेशन है और आपको पता तक नहीं है, तो यार मतलब शर्म करो।
सर ये आप लोग आप आप लोग को सुप्रीम कोर्ट में वकील क्यों नहीं है?
शर्म करो यार, मतलब कुछ नहीं पता यार, कुछ नहीं कुछ नहीं जानते हो यार, कुछ नहीं जानते हो तुम।
आप S C S T S C S T वाले सुप्रीम कोर्ट में वकील काहे नहीं बन पा रहे हैं, जज काहे नहीं बन पा रहे हैं? उनके पास टैलेंट नहीं है तभी तो।
क्योंकि ब्राह्मणों ने जज बना लिया है भैया, तुम ब्राह्मण कब्जा करके बैठे हो वहाँ पे,
ओहो! जज कॉलेजियम सिस्टम जानते हो? कॉलेजियम सिस्टम जानते हो? अद्वैती ब्राह्मण
बगैर परीक्षा के जज बन
हाँ
क्या होता है?
जाते हो तुम ब्राह्मण वहाँ पे, पता है?
जानता हूँ अच्छी तरह। वकील का वकील नहीं तो बनना चाहिए, वकील तो बनना
क्या होता है कॉलेजियम सिस्टम?
आजाद
कॉलेजियम पहले
चाहिए।
मुझे
अरे जज पे बात कर लो ना।
जज जब जज ही तुम बन के बैठे हो ब्राह्मण लोग, तो वकील बन के क्या करेंगे?
आजाद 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 मैं इनको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ। अद्वैती जी आपकी उम्र क्या होगी, कोई खाका बता सकते हैं? तीस से चालीस, चालीस से पचास, क्या है आपकी उम्र?
नहीं, चौबीस साल।
है चौबीस साल, ठीक है।
चौबीस साल।
<laughs> तो बच्चा है अभी।
अच्छा, क्या क्या आप पढ़े लिखे क्या है? पीएचडी किए हैं, मास्टर किए हैं, बैचलर किए हैं, टेंथ है, ट्वेल्थ है, पांचवी कक्षा, छठी कक्षा, या फिर सिर्फ वेद पढ़े हैं, क्या पढ़ा है?
मास्टर हैं।
किसमें?
मास्टर हैं।
जियोग्राफी में।
ज्योग्राफी।
जियोग्राफी कौन सी ब्राह्मण जियोग्राफी कि हम कहाँ कहाँ थे? चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, आप चौबीस साल के हैं। अब आप ये बताइए, आपके दादा, आपके नाना, आपके काका, आपके चाचा, आपके मौसा, ये सब बैठे हो किसी जगह पे, एक ही कंपनी या एक ही गवर्नमेंट में या एक ही राज्य सरकार में, और वहां पे आपका इंटरव्यू लग जाए, तो वो आपको प्रमोशन नहीं देंगे? मतलब आपको ज्यादा प्रमोट नहीं करेंगे, प्रोपोगेट नहीं करेंगे आपको कि नहीं नहीं मेरा भाई भांजा लड़का बाप जो भी है आपका जो का रिलेशन होगा उसको आगे बढ़ेंगे ना कि भाई मेरा अद्वैत आगे आना चाहिए, उसको तो नौकरी मिल ही जानी चाहिए। होगा ना, ये स्वाभाविक तौर से होगा। तो वही हो रहा है कॉलेजियम सिस्टम में, ठीक है। आपके ब्राह्मण इतने अंदर से नीच, पाखंडी और डिस्क्रिमिनेटिव है कि वो किसी और को आगे आने देना नहीं चाहते। वो अपना परिवारवाद, नेपोटिज्म वहां दिखाते हैं, कास्टिज्म वहां दिखाते हैं। ये समझें आप, झूठ ना बोले, ठीक है। अद्वैती जी कहाँ गए?
सर वकील तो बनना चाहिए।
सर टॉयलेट से बाहर निकलिए, बास आ रही है, टॉयलेट से बास आ रही है, बाहर निकलिए।
कहाँ घुसे?
आपके ब्राह्मणवाद के टट्टी की बू आ रही है, बाहर निकल जाइए।
सर वकील तो बनना चाहिए।
देखो बोला, ये टॉयलेट में ही, ये टॉयलेट में थे।
जाह्नवी जी थोड़ा आराम से।
<laughs> यार इसको तो रेत लग गई हमारी बात से।
सर, सर पेशाब लग गई थी तो क्या करें?
ठीक है अद्वैती ब्राह्मण चलें यार, आपके अंदर कुछ बात है नहीं।
अच्छा जाने, नहीं नहीं एक मिनट, आजाद आजाद, जाने से पहले उनको वो शिवलिंग पूजा क्यों से वो पढ़वा दीजिए यार प्लीज।
चलिए।
वो ब्राह्मण है,
सर जानता हूँ।
नहीं चलो यार, ये पढ़ने लायक भी नहीं।
शिव शिव के उपासक है।
ये उन्होंने सब सुना है, ये मानेंगे नहीं है, ये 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 लायक नहीं है पढ़ने के।
सर जानता
चलो यार, शिवलिंग पूजा किसी अच्छे ब्राह्मण को पढ़ाऊं।
सर ये बताइए आप लोग जो आ, आ, आप।
चलिए यार, बस बहुत बहुत, चलो यार।